Hello everyone, welcome back to my channel silai course में आज हम सीखेंगे तुरपाई करना, हम हाथ से स्टिच करना और तुरपाई करना। जब आप बिगिनर होते हैं तो आपसे मशीन ठीक से नहीं लग पाती है, तो पहले हमें कच्चे हाथ से सिलाई करनी पड़ती है। हाथ से जो हमारी कच्ची सिलाई लगाने के बाद ही हम उस पर मशीन पर आप आसानी से सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए आज हम यहाँ पर तुरपाई किस तरह से करते हैं। तुरपाई हमें गलों में, आस्तीन में, ब्लाउज में, जो हम सिंपल ब्लाउज बनाते हैं उसमें भी तुरपाई की जाती है। तो आज मैं आपको तुरपाई करना सिखाऊंगी, प्लस हम सिलाई किस तरह से, सुई से किस तरह से सिलाई लगा सकते हैं कच्ची, वो भी बताऊंगी जिनको नहीं आता है उनके लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हमारी ये आ जाती है इस तरह से बड़े साइज में सुई, तो इससे हम जो हमारे कच्ची सिलाई लगाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही हम इस तरह से इससे थोड़ी साइज़ में छोटी सुई को भी कच्ची सिलाई लगाने में या कुछ कपड़े सिलने में इसको हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आ जाती है हमारी ये छोटी जीरो साइज़ की जो हमारी सुई होती है वो देखिए इस तरह से ये ये हमारी तुरपाई की सुई है। इस तरह से बारीक और बिल्कुल पतली सुई से ही हम तुरपाई करेंगे। देखिए ये हमारी जो छोटी वाली सुई होती है वो तुरपाई के लिए होती है। तो मैं आपको सबसे पहले किस तरह से कच्ची सिलाई लगाते हैं और धागा पिरोने के बाद हमें जितना धागा चाहिए उतना लेकर इस तरह से यहाँ एंड में हम ऐसे नोट लगा लेंगे। देखिए नोट लगाने लेने के बाद जिस भी कपड़े पर हमने सिलाई लगानी है उसे देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर इसे फोल्ड करूँगी और देखो पहले फोल्ड कर कर सिलाई लगानी होती है, उसके बाद ही हम देखिए इस तरह से हमें कपड़े को हमने इसे थोड़ा सा फोल्ड किया और इसके बाद हमें जितना कपड़ा फोल्ड करना है उस तरह से इसे फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से फोल्ड करने के बाद हमें सिलाई लगानी होती है, उसके बाद ही हम तुरपाई लगाएंगे। तो देखिए इस कपड़े पर हम इस तरह से सिलाई लगाएंगे। आपको यहाँ एंड से चालू करना है और इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूर पर हम सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरह से हमारी सिलाई एकदम सीधी लगनी चाहिए। हम एक बार ऊपर इस तरह से निकालेंगे सुई को और फिर नीचे ले जाएंगे इस तरह से। देखिए मैं आपको दूसरे कलर के धागे से लगाकर बता रही हूँ तो आपको अच्छे से देखिए इस तरह से हमें पहले इस तरह से हम कच्चा कर कर हाथ से हमें कच्चा कर लेना है और उसके बाद हमें ये जो बड़ी वाली सिलाई को निकाल देना। हम पहले इस पर कच्चा करके और इस पर मशीन लगा लेंगे और फिर हमारी जो बड़ी वाली सिलाई है उसको निकाल देंगे। तो इस तरह से आपकी सिलाई एकदम सीधी और परफेक्ट लगेगी। देखिए हमने यहाँ पर इस तरह से यहाँ इसमें सिलाई लगा ली है। अब यहाँ कॉर्नर पर हम इसे देखिए जब हमारी सिलाई ख़त्म होती है उसमें इस तरह से हम नोट लगा देंगे। पहले हमें कपड़े में से सुई को इस तरह से निकालना है और एक बार हमें धागे को इसमें लपेटना है। इस तरह लपेटने के बाद हम इसे ऐसे बाहर निकाल लेंगे तो यहाँ पर ये हमारे धागे में नोट लग जाएगा, तो ये सिलाई हमारी यहाँ पर निकलेगी नहीं। अब इसे हम कट कर लेंगे। देखिए मैंने इसमें यहाँ धागा लगा लिया है। मैं इसे दूसरे कलर के धागे से दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। जब धागे से लगाएंगे तो आपकी जो तुरपई है कि सिलाई है वो दिखेगी नहीं, बाहर की साइड भी वो नहीं नज़र आएगी। देखिए यहाँ सबसे पहले हमने इस तरह से धागे को कपड़े में पिरो लेना है। अब इसके बाद जो हमारी सिलाई वाला कपड़ा है, इस तरह से ये सिलाई वाला कपड़ा आपको ऊपर दिखेगा और एक ये नीचे वाला कपड़ा है। तो हमें सबसे पहले यहाँ नीचे वाले कपड़े से देखिए इस तरह से हमें कपड़े के दो या तीन तार इस तरह से इसमें लेने हैं, पर हमें ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना है सुई के अंदर। तो हमें दो या तीन तार लेने के बाद हमारी जो सिलाई की हुई है, ये हमारा जो ऊपर वाला कपड़ा है उसके अंदर हमें लेना है। देखिए इस तरह से अब हमने एक बार नीचे वाले कपड़े में और एक बार एक बार जो हमने फोल्ड वाले कपड़े में हमें सुई को निकालना है। इस तरह से सबसे पहले हम नीचे वाले कपड़े में दो या तीन तार लेकर उस सुई को ऐसे ऊपर वाले कपड़े में, देखिए अब हमने यहाँ से ये निकाला। अब इसके बाद हम जो ऊपर वाला कपड़ा है उसके अंदर से सुई को इस तरह से निकाल लेंगे। ऐसे ही हमें आगे भी एक बार नीचे वाले कपड़े में से और एक बार ऊपर वाले कपड़े में से सुई को इस तरह से निकालना है। देखिए यहाँ पे आपको सिलाई भी टेढ़ी दिखेगी। एक बार हमने ऊपर वाले कपड़े में से और एक बार नीचे वाले कपड़े में इस तरह से निकालना है और ऐसे ही आपको पूरे कप उसमें तुरपाई करनी है। देखिए इस तरह से आपको बाहर दिखेगा। जब आप सेम कलर के धागे से इस तरह से तुरपाई करेंगे तो जो ये आपको दिख रहा है ये बाहर की साइड हमारी तुरपाई का धागा नहीं दिखेगा। ये मैंने आपको दिखाने के लिए दूसरे कलर के धागे का इसमें यूज़ करा है। ऐसे ही
तरह से हमने इसमें तुरपाई लगा ली है। बाहर आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। जब आप सेम कलर का धागा यूज़ करेंगे तो जो बाहर की सिलाई है वो नहीं दिखेगी। अब हमने तुरपाई लगाने के बाद ये जो बड़ी वाली सिलाई हमने लगाई थी, सीधी सिलाई, उसे निकाल देना है। तो देखिए इस तरह से हम उसको आप खींचकर इसे निकाल देंगे। ये हमारा पीछे वाला भाग है और ये वाला हमारा आगे वाला भाग है। देखिए इसके बाद मैं आपको इसी सेम कलर के जो भी हमारा कपड़ा है उसके सेम कलर के धागे से तुरपाई कर कर दिखाती हूँ। तो जो आपकी ये आगे वाली सिलाई है ये बिल्कुल भी उसमें नहीं दिखेगी। देखिए इस तरह से आपको वैसे ही तुरपाई करना है। एक बार हम नीचे वाले कपड़े में इस तरह से धागा लेना है और एक वाले बार हमारे जो हमने फोल्ड किया है।
देखिए यहाँ पर सेम कलर के धागे से आप लगाएंगे तो बाहर आपको सिलाई नहीं दिखेगी। देखिए इस तरह से अब हम यहाँ इसको रिमूव कर देती हूँ जो दूसरे वाले धागे से हमने सिलाई लगाई थी। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर रिमूव कर दिया। अब हमारी तुरपाई, ये वाला हमारा आगे वाला भाग है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है। जब आप सेम कलर का धागा यूज़ करेंगे तो तुरपाई की सिलाई आपकी नहीं दिखेगी बाहर। और ये हमारा पीछे का भाग है। देखिए I hope आपको मेरा ये छोटा सा video पसंद आया होगा। अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए और कमेंट में प्लीज़ बताइएगा कि आपको नेक्स्ट video किस चीज़ पर देखना है। Thank you for watching.